देखो, इस बार कोरोना वायरस आ चुका है, आपको ही पता है कि कोरोना वायरस के कारण हमारा पूरा लाइफस्टाइल चेंज हो गया है। तो इसी के कारण आपको जब सेंटर पे जाओगे तो आपको बहुत सारे चेंजेस देखने मिलेंगे। तो आपको बताता हूँ सबसे पहले कि आपको क्या-क्या ले जाना है और उसके बाद आपको बताऊँगा कि आपको क्या-क्या नहीं ले जाना है, आपको किस तरह का ड्रेस नहीं पहनना है। आपको सबसे पहले बताता हूँ कि आपको क्या-क्या ले जाना है। तो सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें आपको admit card, photo ID and other documents. पहले तो आपको पास एडमिट कार्ड होना चाहिए, इसके थ्रू आपको एंट्री मिलेगी। और आपको कोरोना वायरस पेंडेमिक के कारण स्पेसिफिकली यहाँ पे लिखा गया है कि sanitiser, a pair of gloves and mask. आपको तीन चीज़ें रिक्वायर्ड है हमेशा, एक सैनिटाइज़र की छोटी सी बॉटल, एक पेयर ऑफ ग्लव्स और मास्क। मास्क क्यों चाहिए? कवर, कवर करने के लिए फेस को। तो एक मास्क आपको अच्छा सा लेना है, सैनिटाइज़र और पेयर ऑफ ग्लव्स। तो ये सब जो है आपको रिक्वायर्ड है, इसके बिना आपकी एंट्री नहीं दी जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि कोरोना वायरस पेंडेमिक में एग्ज़ाम्स हो रही है, तो फिर आपको सेफ्टी रखना ज़रूरी है। आपको बताना चाहता हूँ कि वहाँ पर कोई भी पानी पीने की फैसिलिटीज़, कोई भी फूड स्टफ़ मतलब खाने पीने की चीज़ें वहाँ पर नहीं मिलेगी सेंटर पे। तो आपको अपनी व्यवस्था लेके चलनी है। खाने पीने के लिए आपको बॉटल्स वगैरह सब कुछ लेके चलना है, पर आपकी जितनी भी बॉटल्स और खाने पीने के स्टफ़ होंगे उसको बाहर ही आपको सबमिट करना होगा। तो ये सब आपको बताना चाहता हूँ कि वहाँ पर पानी पीने की भी फैसिलिटी नहीं होगी, तो आपको अपना पानी भी साथ में ले आना। ऐसा एक्सपेक्टेड है कि स्टूडेंट जो है एक घंटे पहले वहाँ पर सेंटर पे पहुँच जाए और हो सके तो एक दिन पहले भी सेंटर को विजिट कर ले जा करके, ताकि उनको टाइम ट्रेवल का पता चल जाए कि कितने टाइम में वो लोग सेंटर तक पहुँच पा रहे हैं। तो यार ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो कि आपको याद रखना है। आपको बताना चाहता हूँ कि अब हम डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से पॉइंट्स आपको ऐसे हैं जो कि आपको अवॉइड करना है, जो कि आपको, अ, दिमाग में रखना है कि आपको ये सब नहीं करना है। तो अभी चाकू हो गया, किसी भी तरह की कोई भी मेटल की चीज़ है तो वो आपको नहीं ले जानी है, उसको अवॉइड करना है। कोई भी ज्वेलरी आपको अवॉइड करना है, other gadgets, mobile phone, earphone, microphone, कोई भी किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है उसको अवॉइड करना है। आपको पता है कैलकुलेटर्स भी अलाउड नहीं है, तो आपको पता है कि ये सब चीज़ें अवॉइड करनी है। इसके बाद आपको बताना चाहता हूँ कि आ, the candidates are not allowed to wear cap. आप कैप भी नहीं पहन सकते, आप मफलर नहीं पहन सकते, आप वहाँ पर दुपट्टा जो है वो भी नहीं लगा सकते, स्कार्फ या फिर किसी भी तरह की चीज़ें जो कि आप अपने, अपने आप को कवर करने के लिए यूज़ करते हैं वो सब आपको यूज़ नहीं पहन के नहीं जाना, आपको पता है। और वहाँ पर आपको कोई भी गॉगल्स, गॉगल्स क्या होते हैं, गॉगल्स की बात कर रहा हूँ, चश्मे की बात नहीं कर रहा हूँ, गॉगल्स आपको नहीं पहने जा सकते वहाँ पर। और रिंग्स जो आपके कान की बाली वगैरह है, ब्रेसलेट्स और एनी अदर सच आइटम्स, तो ये हाथ में जो ब्रेसलेट पहनते हैं और ये सब जो चीज़ें हाथ में कड़ा वड़ा पहनते हैं तो वो सब भी आपको निकाल के जाना पड़ेगा। आपको बताना चाहता हूँ कि वहाँ पर आपको बिल्कुल भी एकदम लाइट और कंफर्टेबल जो आपके क्लोथ्स है वो आपको पहनने हैं, बिल्कुल आपको सादा जीवन, उच्च विचार, बिल्कुल आपको साधु बन के जाना है वहाँ पे। और यार बिल्कुल आपको वहाँ पर मिनिमलिस्टिक आपको ड्रेसअप करना है ताकि आपको को, कोई भी दिक्कतें ना आए वहाँ पर। आपको बताना चाहता हूँ कि candidates और यार अगर आपका कोई रिलीजियस बिलीफ है या फिर आप कोई रिलीजियस रीजंस के कारण कुछ पहनते हैं जैसे कि कारा या फिर कृपाल, तो फिर आपको वहाँ पर रिपोर्ट करना है, आ, मतलब डेढ़ घंटे से पहले वहाँ पर रिपोर्ट करना है आपको। और वहाँ पर आपको सेंटर पर रिपोर्ट करना पड़ेगा कि यार मेरी ये रिलीजियस कंडीशन है, इसलिए मैं जो है ड्रेसअप करके आया हूँ और मुझे इसलिए अलाउ करा जाए। फिर वो लोग वहाँ पर डिसाइड करेंगे कि आपको अलाउ करना है या फिर नहीं करना है। मैं कहूँगा आपको कि आप अवॉइड करें उस दिन कुछ ऐसा कुछ पहनना, ताकि आपको कोई भी हेजिटेशन ना हो एग्ज़ाम देने के लिए। आपको बताना चाहता हूँ कि आपको हैंडबैग्स, स्टेशनरी आइटम्स, गैजेट्स, किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉनिक या फिर कम्युनिकेशन डिवाइसेस जैसे कि मोबाइल फ़ोन हो गया और ब्लूटूथ या फिर किसी भी तरह की ऐसी कोई इलेक्ट्रॉनिक चीज़, तो ये सब आपको अवॉइड करना है। तो यार ये था कुछ बेसिक गाइडलाइंस। मैं आपको बॉयज़ और गर्ल्स के लिए अलग से अगर गेटअप बताऊं तो बिल्कुल आपको सिंपल और मिनिमलिस्टिक जो है ड्रेसअप करना है वहाँ पर, ताकि किसी भी तरह से ऐसा ना लगे कि आपने कुछ छुपाया हुआ है या फिर किसी भी तरह से आप पे कोई शक ना जाए कि आपने कुछ मेटल का पहना हुआ है या फिर आपके पास कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है या फिर कोई ऐसा गैजेट है जिससे कि चीटिंग वगैरह का चांसेस है। ज्वेलरी अवॉइड करें स्पेशली गर्ल्स। तो आपको बताना चाहता हूँ कि आपको जो है स्कार्फ वगैरह भी नहीं लगाना है, तो आपको मिनिमलिस्टिक वहाँ पर आपका ड्रेसअप रखना है। तो थैंक यू वेरी मच. ये छोटा सा वीडियो था जो कि आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो।